इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Viltel-Met पचास बटा पाँच सौ टैबलेट दो दवाओं का मिश्रण है जो टाइप दो डायबिटीज मेलिटस के लोगों में हाई शुगर लेवल के स्तर को नियंत्रित करता है। यह डायबिटीज की गंभीर जटिलताओं जैसे कि किडनी खराब होना और अंधापन को रोकने में मदद करता है और दिल का दौरा या स्ट्रोक होने की संभावना को भी कम कर सकता है। Viltel-Met पचास बटा पाँच सौ टैबलेट को अकेले या डायबिटीज की अन्य दवाओं के साथ दिया जा सकता है। सभी डायबिटीज दवाएं स्वस्थ आहार और नियमित व्यायाम के साथ इस्तेमाल करने पर अच्छी तरह से काम करती हैं। आपको जो Dose दी जाएगी वो आपकी कंडीशन, ब्लड शुगर लेवल और आपके द्वारा ली जाने वाली अन्य दवाओं पर निर्भर करेगी। इसे भोजन के साथ लेने से पेट की खराबी की संभावना कम होती है। अधिकतम लाभ पाने के लिए आपको इसे नियमित रूप से हर दिन एक तय समय पर ही लेना चाहिए और जब तक डॉक्टर सलाह न दे तब तक इसे लेना बंद नहीं करना चाहिए। यह आपके ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रित करता है और भविष्य में होने वाली गंभीर समस्याओं को रोकने में मदद करता है। इस दवा के सेवन के दौरान डॉक्टर द्वारा बताए गए डाइट और व्यायाम से जुड़े दिशानिर्देशों का गंभीरता से पालन करें। आपकी जीवनशैली डायबिटीज को नियंत्रित करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है। The most common side effects of taking this medicine include diarrhea, nausea, vomiting, upset stomach, headache, and sore throat. अगर आप इंसुलिन या सल्फोनिल्यूरिया जैसी डायबिटीज की अन्य दवाएं भी ले रहे हैं तो संभव है कि साइड इफेक्ट के रूप में ब्लड शुगर लेवल लो यानी कि हाइपोग्लाइसीमिया हो जाए। इसलिए आपको जानना होगा कि इसे कैसे पहचानना है और इससे कैसे निपटना है। यह दवा सभी के लिए उपयुक्त नहीं है। यदि आपको किडनी, लीवर या हृदय रोग या अग्न्याशय की समस्या है या यदि आप बहुत अधिक शराब पीते हैं तो इसे लेने से पहले डॉक्टर को बताएं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। कुछ अन्य दवाएं इस दवा के असर को प्रभावित कर सकती हैं, इसलिए आप जो भी दवाएं पहले से ले रहे हैं उसके बारे में डॉक्टर को बताएं, जिससे आप सुनिश्चित हो सके कि यह दवा आपके लिए सुरक्षित है। आपको शराब पीने से परहेज करना चाहिए क्योंकि यह ब्लड ग्लूकोज को कम करता है। आपके डॉक्टर इलाज शुरू करने से पहले और इलाज के दौरान आपके किडनी फंक्शन और ब्लड शुगर के लेवल की जांच करेंगे। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।